दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज विज्ञान जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट 27 क्वेश्चन आंसर्स हम कवर करेंगे इस वीडियो में। पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। 27 में से आपका स्कोर कितना रहता है अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कर देना। विटामिन ई की कमी से निर्मित रोग कौन सा है, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है। इसका आंसर भी सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है और जो इसका सही उत्तर रहेगा वो मैं वीडियो के दौरान आपको बता दूंगा। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, एल्केन का सूत्र होता है। तो एल्केन का सूत्र कौन सा है इनमें से आप ट्राई करिए और इसका आंसर बताइएगा, कमेंट बॉक्स में बताइए। मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा C N H two N plus two, यानी कि पहले क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। दूसरा क्वेश्चन है, एक जूल बराबर होता है। एक जूल बराबर कितना होता है दोस्तों? सोच समझिए और आंसर करिए, प्रैक्टिस करिए, तभी जाके आपका देखिए जाए एग्ज़ाम आ रहा है अभी दोस्तों, Delhi Police का भी आ रहा है, बहुत सारे एग्ज़ाम आने वाले आगे। तो प्रैक्टिस अभी से करोगे तभी जाके आपका कुछ अच्छा स्कोर बन पाएगा। तो एक जूल बराबर होता है टेन की पावर सेवन अर्ग, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर। ठीक है भाई। तीसरा क्वेश्चन है, वर्षा की बूंदें किसके कारण से गोलाकार होती हैं? तो वर्षा की बूंदें किसके कारण से गोलाकार होती है, आ, कार होती हैं? तो राइट आंसर इज तीसरे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा पृष्ठ तनाव के कारण। ठीक है, तीसरे का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर है, एन ए ओ एच सूत्र वाले यौगिक का सामान्य नाम है। क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर हो जाएगा कास्टिक सोडा, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, किसी तत्व के परमाणविक भार को किसमें व्यक्त किया जाता है? किसी तत्व के परमाणविक भार को किसमें व्यक्त किया जाता है? तो पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा प्यारे दोस्तों? पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा परमाणु द्रव्यमान इकाई, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर, ये भी आपको याद रखना है। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मास्टर PDF हमारी अवेलेबल है सभी एग्जाम के लिए। और दिवाली ऑफर में दोस्तों इसके प्राइस सबसे ज़्यादा कम हो गए, मतलब इससे ज़्यादा कम कभी भी हो नहीं सकते हैं। मात्र एक सौ पचास रुपये में ऑल सब्जेक्ट की PDF आपको पूरी लाइफ टाइम के लिए मिल रही है। ये ऑफर बहुत ही लिमिटेड समय के लिए है। अगर आप लोगों ने इस PDF को नहीं लिया तो फटाफट ले लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है।
और प्यारे दोस्तों, आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पे भी मैसेज करके इस PDF को ले सकते हैं। पिंड का भार शून्य नहीं होगा, ये आपको बताना है कहाँ पर, क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो छठे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा स्वतंत्र गिरने के दौरान, यानी कि छठे क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सात है, रक्त कैंसर किससे सॉरी किसे कहा जाता है? रक्त कैंसर किसे कहा जाता है? सातवां क्वेश्चन दोस्तों, सातवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा लुकेमिया। ठीक है, राइट आंसर इज सी, ये आपको याद रखना है, leukaemia is the right answer. Question number eight है, निम्न में किससे ध्वनि का संरक्षण नहीं हो सकता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों, ध्वनि को एक माध्यम की जरूरत होती है तो निर्वात में तो नहीं होगा, तो राइट आंसर इज सी. तो ध्वनि दोस्तों जो ट्रेवल नहीं कर सकती है वो है किसमें? वैक्यूम में, निर्वात में, तो right answer is C. Question number nine है, वॉशिंग मशीन की कार्य प्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित है? तो नौवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर है अपकेंद्रण पर, यानी कि नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर दस है, रेडियो धर्मिता की खोज की। सेशन अच्छा लगे तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना दोस्तों। और साइंस की सभी वीडियोस देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक है, वहाँ से देख सकते हैं। तो दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? हेनरी बेकुरल, यानी कि दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, दूरदृष्टि से पीड़ित व्यक्ति की स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी है। तो दोस्तों ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर है पच्चीस सेंटीमीटर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर बारह है, पोजिट्रॉन की खोज किसने की थी? पोजिट्रॉन की खोज दोस्तों किसने की थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सही उत्तर हो जाएगा एंडरसन, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सही उत्तर ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, क्वार्टर्स का रासायनिक नाम है।
दोस्तों राइट आंसर रहेगा सोडियम सिलिकेट। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा सोडियम सिलिकेट, यानी कि राइट आंसर इज डी. ये आपको याद रखना है क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित में से किसे भारी जल कहा जाता है? निम्नलिखित में से किसे भारी जल कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ड्यूटेरियम ऑक्साइड को। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा बी, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, अतिचालक एक ऐसी वस्तु है जिसमें होती है। तो अतिचालक एक ऐसी वस्तु है दोस्तों जिसमें होती है शून्य प्रतिरोधकता। ठीक है, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। पंद्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, वायरस की खोज किसने की थी? दोस्तों वायरस की खोज किसने की थी? तो राइट आंसर क्या रहेगा? इवानोवस्की ने, यानी कि सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, प्रतिरोध की यूनिट क्या होती है? प्रतिरोध की यूनिट क्या होती है दोस्तों? इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर है ओम, यानी कि राइट आंसर इज बी, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, कोशिका विभाजन की क्रिया आरंभ होती है। देखिए कोशिका विभाजन की क्रिया आरंभ होती है सेंट्रोसोम से, यानी कि अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, वायुमंडल में बादलों का तैरने का कारण है। तो वायुमंडल में बादलों का तैरने का कारण क्या है दोस्तों? उन्नीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा कम घनत्व, यानी कि राइट आंसर इज डी, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, जिप्सम का व्यापारिक नाम क्या है? जिप्सम का व्यापारिक नाम क्या है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कैल्शियम सल्फेट। क्या है दोस्तों? कैल्शियम सल्फेट, यानी कि बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, निम्न में से कौन सा जल संक्रामक रोग है?
तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा हेजा, यानी कि इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? तो राइट आंसर रहेगा गुद्देदार पुष्पासन खाया जाता है, यानी कि बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। सभी अम्लों में सबसे अधिक सामान्य तत्व है। दोस्तों सभी अम्लों में सबसे अधिक सामान्य तत्व है कौन सा? तो तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा हाइड्रोजन। तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, मानव नेत्र की दूरदृष्टि को कहा जाता है। मानव नेत्र की दूरदृष्टि को कहा जाता है, तो राइट आंसर रहेगा हाइपरमेट्रोपिया, यानी कि चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, विटामिन ई की कमी से निर्मित रोग है। विटामिन ई की कमी से निर्मित रोग कौन सा है दोस्तों? तो राइट आंसर रहेगा जनन क्षमता में कमी, यानी कि C is the right answer. Tibia अस्थि खालिस्तान में होती है। देखिए टिबिया नामक जो हड्डी है ये हमारे पैर में होती है, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा छब्बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, मानव शरीर में धमनियों का क्या कार्य है? तो सत्ताईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा हृदय से रक्त को लाना। ठीक है, तो सत्ताईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, ये आपको याद रखना है। तो सबसे पहले बताएगा कि 27 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर आप लोगों ने सही किए हैं, और आपके लिए एक टेस्ट क्वेश्चन है, NaOH सूत्र वाले यौगिक का सामान्य नाम है। इस क्वेश्चन का भी आंसर सभी स्टूडेंट को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। ठीक है प्यारे दोस्तों, Only Top Study App को Download नहीं किया तो ऐप Download कर लीजिए, फाइव स्टार की रेटिंग भी जरूर करिएगा। उसके बाद में आपको यहाँ से रेगुलर करंट अफेयर की PDF मिलना शुरू हो जाएगी। और मास्टर PDF पर अभी दिवाली ऑफर चल रहा है, यानी कि सबसे कम प्राइस हो गए हैं मात्र एक सौ पचास रुपये में। History, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK, current affair 2023 सब कुछ आपको मिल जाएगा। पूरी लाइफ टाइम के लिए आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं।
मास्टर PDF का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है और ये मास्टर PDF सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। इसमें अभी 6000 की बजाय 8000 क्वेश्चन आंसर्स आपको मिलेंगे। कोई भी दिक्कत आती है या व्हाट्सअप पर आप PDF लेना चाहते हैं तो हमारा व्हाट्सअप नंबर है eight double zero six zero one double six two six. इस पर आप हमें Message कर देना, आपको तुरंत ही एक लिंक मिल जाएगा, उससे भी आप PDF परचेज कर सकते हैं। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखें अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।